लोकसभा के बाद 21 सितंबर को Rajya Sabha ने भी वुमेन्स Reservation Bill क्लियर कर दिया है और आपको पता होगा कि इस Women Reservation Bill के पास होने से महिलाओं को लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 33% रिजर्वेशन मिल जाएगा। तो Rajya Sabha में जब ये बिल पास हुआ तब 214 मेंबर्स प्रेजेंट थे और सभी ने येस में वोट किया है, यानी कि एक भी वोट नो में नहीं आया। और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का 128th अमेंडमेंट बिल है, जिसे हम हिंदी में नारी शक्ति वंदन अधिनियम भी कह रहे हैं। जब ये बिल पास हुआ तब काफी सारे ऑपोजिशन मेंबर्स ने आ, कुछ मसले भी उठाए, जैसे कि ऑपोजिशन मेंबर्स का ये कहना था कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 9 साल क्यों लगा दिए इस बिल को लाने में, और साथ ही साथ आ, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि 2029 के बाद ये बिल इंप्लीमेंट होगा। तो कांग्रेस पार्टी और काफी सारे ऑपोजिशन लीडर्स ने ये भी सवाल उठाया कि इतने साल क्यों लग जाएंगे इसे इंप्लीमेंट करने में, जब अगर मोदी सरकार इतनी ही ज्यादा चिंतित है महिलाओं को लेके, महिलाओं के रिजर्वेशन के लिए, तो इसे जल्द से जल्द इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए। उड़ीसा लेजिस्लेटिव असेंबली ने अपना पहला महिला स्पीकर इलेक्ट किया है, जिनका नाम है Pramila Malik. Pramila Malik बीजू जनता दल पार्टी से बिलोंग करती है, जिसकी उड़ीसा में अभी सरकार है और जिसके मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। इससे पहले शन्नो देवी जी भारत की पहली महिला स्पीकर बनी थी, जो हरियाणा लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर थी, और साथ ही साथ मीरा कुमार जी लोकसभा की पहली महिला स्पीकर बनी थी 2009 में।